Hello everyone, I am Dr. Rukmani Sharma and today I am going to teach you the lesson He is My Brother. This is for class 3rd. It is from Marigold Unit 9. आपने इससे पहले की वीडियो ज़रूर देखी होगी जिसमें कि मैंने इसी यूनिट की पोयम डोंट टेल को एक्सप्लेन किया है और वो आपको समझ भी आ गई होगी। इस वीडियो में भी मैं इस पूरे लेसन को समझाऊंगी और सभी एक्सरसाइजेज एक्सप्लेन करूंगी और उनके सॉल्यूशन भी बताऊंगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपकी कोई भी आने वाली वीडियो मिस ना हो। शुरू करते हैं, चलिए। He is my brother, वह मेरा भाई है। Once upon a time, once upon a time का मतलब होता है एक बार की बात है। There was a small hill, एक छोटी सी हिल थी। A path went up the hill, path का मतलब होता है रास्ता, एक रास्ता हिल पर ऊपर जा रहा था। It went through thick and lovely woods of pine and fir trees. Woods का मतलब होता है फॉरेस्ट, जंगल। और ये रास्ता, थिक का मतलब होता है बहुत ही घने, घने यानी कि डेंस, मैं हिंदी में भी लिख देती हूँ घने। डेंस की स्पेलिंग दोबारा राइट कर देते हैं, डी ई एन एस ई, घने। और लवली तो आपको पता ही होगा, लवली का मतलब क्या होता है? ब्यूटीफुल। और ब्यूटीफुल का तो मुझे हिंदी आपको बताने की जरूरत नहीं है, नहीं है, यू नो ब्यूटीफुल। वुड्स का मतलब जंगल, पाइन और फर ट्रीज के नाम होते हैं। पाइन और फर ट्रीज के बहुत ही घने और सुंदर जंगल में से वो रास्ता जाता था। People often walked on it to a holy place. लोग उस पर अक्सर तब चलते थे जब उन्हें होली प्लेस पे जाना होता था। होली का मतलब होता है पवित्र जगह, जैसे टेम्पल है, ऐसी जगहों पर। One day when the sun shone high in the sky, एक दिन जब सन आसमान में बड़ी ऊंचाई पर शाइन कर रहा था, चमक रहा था, many people were seen climbing up the hill. तो बहुत सारे लोग दिखे जो कि हिल पर क्लाइंब कर रहे थे। क्लाइंब अप लगाओगे तो ऊपर चढ़ना और क्लाइंब डाउन तो नीचे आना। They were climbing slowly and carefully. Slowly धीरे धीरे, केयरफुली बड़े ध्यान से। वो बड़े स्लोली और बड़े धीरे धीरे क्लाइंब कर रहे थे। जैसे आप देख रहे हैं ना, ये गर्ल भी क्लाइंब कर रही है, अपने ब्रदर को इसने लिया हुआ है। एक girl also climb the hill with them. उनके साथ एक गर्ल भी क्लाइंब कर रही थी हिल पर। हर नेम वॉज मीना। आप ये याद रखिए, this girl is Meena, this is Meena.
Meena was twelve years old वो केवल ट्वेल्व ईयर्स की थी सिर्फ। She carried a small boy on her back वो अपनी बैक पर एक स्मॉल बॉय को कैरी का मतलब क्या होता है? ले जाना, ले जा रही थी। He was four years old वो फोर इयर्स का था, कोई बहुत छोटा भी नहीं था। और हिल पे जाना है और वो केवल जस्ट कितने ईयर्स की है? Twelve. His hair was curly उसके हेयर, किसके हेयर? बॉय के, क्योंकि हिज बॉय के लिए आता है। उसके हेयर कर्ली थे। कर्ली किसे कहते हैं? घुंघराले। उसके घुंघराले बाल थे। His eyes were black उसकी आईज ब्लैक थी। His face was as fresh as the morning dew और ड्यू कहते हैं ओस, जो छोटी छोटी बूंदें प्लांट पे पड़ी हुई होती हैं। और जैसे मॉर्निंग में छोटी छोटी सी ओस की बूंदें होती हैं, उसका फेस उतना ही फ्रेश था। As the sunshine danced through the trees और जब धूप ट्री में से निकल के डांस करती हुई लग रही थी। Meena climb the hill slowly Meena भी स्लोली धीरे धीरे हिल पर चढ़ी और उसने वो स्लोली एंड स्टडीली स्टडीली का मतलब होता है बिना रुके कंटिन्यूसली वो कंटिन्यूसली चलती जा रही थी। Meena was happy Meena happy थी। The boy was also happy और बॉय भी हैप्पी था। A man in the group looked at Meena उस ग्रुप में जो एक मैन था उसने मीना को देखा। लुक्ड का मतलब होता है देखा। He felt sorry for her उसे उसके लिए बड़ा दुख हुआ। He asked her उसने उससे पूछा my child why are you carrying a boy on your back आप अपनी बैक पर बॉय को क्यों ले जा रही हो? Don't you feel his load load का मतलब भार, बोझ। क्या तुम इसका बोझ नहीं फील कर रही हो? Meena looked at him in wonder wonder क्या होता है? सरप्राइज, आश्चर्य। आश्चर्य को चकित होने को कहते हैं सरप्राइज और वंडर भी कहते हैं। उसने चकित होकर आश्चर्य से, मैं हिंदी में भी यहाँ पर लिख देती हूँ तो आप, आपको याद रहे, आश्चर्य से उसकी तरफ देखा। हिम किसके लिए? मैन की तरफ देखा। She could not understand understand का मतलब होता है समझना। उसे शी वो उसकी बात को नहीं समझ सकी। Her brother was unable to walk उसका भाई वॉक नहीं कर सकता था। मीना आस्क्ड लोड बोझ? ऑफ कोर्स नॉट नहीं बिल्कुल नहीं। ऑफ कोर्स का मतलब होता है रियली, सचमुच ही नहीं, कोई बर्डन नहीं हो, क्योंकि आपका भी छोटा भाई हो, बर्डन थोड़ा ना होगा आपके लिए, बोझ थोड़ा ना होगा। He is my brother ये तो मेरा ब्रदर है।
है ना इंटरेस्टिंग स्टोरी? तो देखो ये स्टोरी किसने राइट करी है। ये स्टोरी सनत कुमार भट्ट इन्होंने राइट करी है। चलिए अब हम जरा वर्ड मीनिंग देखते हैं, न्यू वर्ड्स। अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड का मतलब होता है समझना। मैं तुम्हारी बात नहीं समझ सकी, आई या समझ, मैं समझ नहीं सकती। प्रेजेंट में कहना है तो I can not understand, understand you, बात की कुछ और नहीं लगेगी। I can not understand you, I can not understand this poem, I can not understand this chapter, कोई भी आप लिख सकते हैं। क्लाइंब का मतलब तो चढ़ना होता है। आई क्लाइम्ड, कहाँ कहाँ चढ़ते? जीने में तो चढ़ते हो ना। I climbed up the stairs, आपको पता है ना सीढ़ियों की क्या होती है, स्टेयर्स होती है। चलिए थर्ड देखते हैं, होली। होली मैंने बताया जो पवित्र जगह होती है, जैसे कि टेम्पल, उन्हें होली कहते हैं। जगह भी होती है होली, जैसे Haridwar is a holy place, is a holy place. जो हरिद्वार है वो एक होली प्लेस है, पवित्र जगह है। स्लोली, धीरे धीरे, मैं धीरे धीरे काम करती हूँ। आई वर्क स्लोली। कुछ बच्चे होते हैं ना बहुत धीरे धीरे काम करते हैं, आई वर्क स्लोली। कुछ धीरे धीरे ईट करते हैं, खाते भी बड़े धीरे धीरे हैं। फिर है सॉरी, मुझे तुम्हें, तुम्हें देख के बड़ा दुख है। I am sorry for you. आप कोई, कोई दुख में है ना, आप उसे देख के दुखी हो रहे हैं तो I am sorry for you, for him. Load यानी कि भार, जो हॉर्स होता है, डोंकी होता है, वो भार लेके चलते हैं। आ, तो आप क्या लिखेंगे? डोंकीज कैरी, कैरी का मतलब क्या होता है? ले जाना। लोड्स, बोझ लेके चलते हैं। आपको ये क्लियर हो गया ना, समझ में आ गई? मैंने इनके मीनिंग भी राइट कर दिए हैं। Now we will see the questions. Where were the people going? लोग कहाँ जा रहे थे? People were going to a holy place. तो मैं यहाँ पे राइट ही कर देती हूँ। आप जानते हो ना वो होली प्लेस पे जा रहे थे, तो हम द पीपल यहाँ से लिखेंगे। द पीपल वर, यही वाला वर यूज हो जाएगा, आगे आ जाता है बस ये। Were going to a holy place, एक होली प्लेस पे जा रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the man say to Meena? Man ने मीना से क्या कहा? चलिए मैं दिखाती हूँ आंसर कि क्या कहा उसने। मैन ने मीना से क्या कहा था, देखते हैं जरा। ये, ये इसका answer. Why are you carrying a boy on your on your back, don't you feel his load. तो यही इसका आंसर है। तो इसे हम फिर भी मैं राइट कर देती हूँ। द मैन से का हो जाएगा सेड, सेड टू मीना। हम अगर इन्वर्टेड कॉमाज में राइट करेंगे तो ऐसे करके लिखना पड़ेगा, वो आप लेसन में से लिख देते हैं। लेकिन अगर आप इसमें अपने वर्ड्स में राइट करेंगे, दैट लगा के लिखेंगे, तो फिर ये नहीं लिखा जाएगा, सेड टू भी नहीं आएगा, यहाँ पे लगाना पड़ेगा हमें आस्क्ड, उससे पूछा। The man asked Meena why she was she was carrying the boy on her back. वो अपने बैक पे क्यों लेके जा रही है? और फिर या कोमा लगाएंगे, if she was not feeling the load, क्या उसे बोझ नहीं लग रहा है? तो ऐसे ये पूरा आंसर बन जाए। थोड़ा सा लॉन्ग है लेकिन ये लॉन्ग ही बनेगा क्योंकि दोनों डायलॉग हमें राइट करने होंगे। अब हम चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Why do you think Meena was carrying her brother? अपने ब्रदर को वो क्यों लेके चल रही थी? क्या कारण था उसका? क्योंकि वो चल नहीं सकता था। तो इसका मैं आंसर यहाँ पे राइट करती हूँ, because her brother was unable to walk. Lesson में ही लिखा हुआ है ये। लास्ट की लाइन में आप देखेंगे, ये देखो बिल्कुल यहाँ पे लिखा हुआ है, ये इसमें ब्रैकेट में लिखा हुआ है brother was unable to walk. This is the answer. Okay, now next, what went up the hill? Hill पे ऊपर क्या जा रहा था? हिल पे जा रहा था रास्ता। पाथ का मतलब क्या होता है? रास्ता, याद रखना है, न्यू वर्ड्स याद रखा करें। What is the name of the girl in the story? Story में गर्ल का नेम क्या है? Meena. How old was Meena? Meena was twelve years old. How old was Meena's brother? Meena का भाई कितने ईयर का था? Four. He was four years old. तो ये तो आपको समझ में आ गए हैं ना, दे आर सो इजी। अब चलिए इनमें हमें इन ये जो वर्ड लिखे हैं इनमें से हमें सेलेक्ट करके यहाँ पे राइट करना है। The boy fell in the pit. Pit का मतलब होता है गड्ढा। आपको पता होना चाहिए, ये एक मीनिंग भी खाली रटना नहीं है।
आई हॉट मिल्क, मैं हॉट मिल्क क्या करता हूँ? सिप। सिप का मतलब होता है चुस्कियाँ लेके पीना, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके पीना। The kid is in the, kid किसमें है? किड कोट में है। कोट का मतलब होता है पालना। ओके, तो यहाँ पर आप इसमें लिखेंगे cot. The toy is in the, toy कहाँ है? टॉय है बॉक्स में। अब आगे नेक्स्ट है the lion is in the den. जो होम ऑफ लायन होता है वो डेन होता है। The cat runs after the rat. I sit on the rug. देखो यहाँ पर ये रग वर्ड है, ये रहा, इसका मतलब होता है कालीन, रग। मैं इसे लिख भी देती हूँ क्योंकि ये न्यू वर्ड है, तो आपको याद रहेगा कालीन। अब देखो ये कितने इजी है, यहाँ पर आपको अपोजिट वर्ड राइट करना है जो अंडरलाइन वर्ड्स हैं। इनका अपोजिट होता है out. The rat ran in, rat अंदर भाग के गया। When the cat ran out, और कैट भाग के बाहर आई। The lion is big but the ant is small. ये तो आपको पता ही है ना, स्मॉल होता है बिग का। The giraffe has a long neck, giraffe की लॉन्ग नेक है, बट आउल्स आर लॉन्ग का अपोजिट क्या होता है? Short. S H O R T, short. इसके बाद नेक्स्ट है the sun appears in the day and the moon at, sun दिन में निकलता है और मून कब निकलता है? नाइट में। N I G H T. The tea is hot but the water is, hot का अपोजिट होता है कोल्ड, यानी कि ठंडा है। ट्रीज आर टॉल, ट्रीज लंबे लंबे हैं, but the bushes are short. Ram was sad but Radha was happy. Sad का मतलब जानते हो ना, उदास। तो ये बहुत इजी एक्सरसाइज है। What are the difficulty that a child who can't see will face. वो डिफ़िकल्टीज कौन कौन सी हो सकती हैं जो कि वो चाइल्ड फेस करेगा जो देख नहीं सकता। क्या करेगा वो? अकेला नहीं चल सकता। तो ए ब्लाइंड चाइल्ड, क्योंकि जो देख नहीं सकता उसे ब्लाइंड ही कहते हैं। A blind child can not walk alone on the road, road पे अकेले नहीं चल सकता। और क्या नहीं कर सकता बताइए? टीवी नहीं देख सकता। He can not watch TV. Okay, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How can you help such a child and make the child feel one of you? आप ऐसे चाइल्ड की कैसे हेल्प कर सकते हैं और उसे ऐसा कैसे फील करा सकते हैं कि वो तुम्हारे में से ही एक है, यानी कि वो अलग नहीं है। तो चलिए इसका आंसर भी हम राइट कर देते हैं। पहले तो ये how can you help such a child, आप ऐसे बच्चे की कैसे हेल्प, पहले नहीं, पहले ये वाला देखना है। Would you help a child who can not walk to school, जो स्कूल नहीं जा सकता आप उस बच्चे की हेल्प करेंगी। तो जिनमें जो वुड से शुरू होता है वहाँ केवल यस लिखना होता है। यस, यू का आई बनाइए और फिर वुड लिखिए, आई वुड हेल्प, और आगे फिर पूरा आंसर आपको यहाँ से यहाँ तक पूरा लिखना है, फुल स्टॉप हटा के, ये, ये हटा के फुल स्टॉप लगाना है। Now next, how can you help such a child and make the child feel one of you? आप ऐसे ब्लाइंड चाइल्ड की कैसे हेल्प करेंगे और कैसे, अ, उसे फील कराएंगे कि वो कोई अलग नहीं है बल्कि उनके जैसा ही है। आप जब वो स्कूल चलेगा तो आप उसका हैंड पकड़ेंगे, आई वुड होल्ड, पकड़ने की क्या होती है, hold his hand when going to school, when going to school. School जाते समय आप उसका हाथ पकड़ लेंगे। ओके, तो इस तरीके से आपने ये वाला क्वेश्चन भी कर लिया है, आपको समझ में आ गया है। यहाँ देखो, अ, जो देखने, जो, अ, सुन नहीं सकते उनके यहाँ पर कुछ साइन देके उन्हें इशारे से बताते हैं, फेस एक्सप्रेशन करते हैं। तो यहाँ पे कुछ फेस एक्सप्रेशन दिए गए हैं। जब गाने का एक्शन करना होता है तो अपना हैंड यहाँ फेस पे लगा के ऐसे लाना होता है, जो एरो बना हुआ ना ये ऐसे लाना होता है। और जब आपको डांस करने के लिए करना होता तो आप एक बार ऐसे करेंगे, एक बार ऐसे करेंगे। और जब आपको बताना होता है कि पढ़ना है तो दोनों हैंड ऐसे करेंगे। जब आपको कहना होता है लिखना है तो एक हैंड ऐसे रखेंगे और दूसरे पर ऐसे करेंगे। मतलब इध-, जैसे एरो बना हुआ है ना, मैं दिखाती हूँ आपको, ये एरो बना है ना, तो यानी कि अपने हैंड को आप इधर से इधर को मूव करेंगे ऐसे करके, जैसे इसने किया हुआ है। इसके बाद है विन, जीत गए तो ऐसे थम्स अप करेंगे, हार गए तो ऐसे थंब नीचे करेंगे, ऊपर से लाके नीचे करना है और ऐसे में ऊपर लेके जाना है क्योंकि एरो बना रखे हैं। इसके बाद है सरप्राइज, सॉरी सनराइज। सनराइज में क्या करेंगे, हैंड ऊपर उठाएंगे ऐसे ओपन करके और इसे नीचे लेके आएंगे। और जब सनसेट करेंगे तो आप अपने हैंड को ऐसा खोल के इधर लेफ्ट साइड से नीचे लेके आएंगे, पीछे से लेके आएंगे। तो ये साइन लैंग्वेज होती है। आपको ये लेसन अच्छे से समझ में आ गया होगा और समझ में आया है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching the video.